Gaurav Bhatia, अब सवाल यह है कि देश की राजधानी दिल्ली 26 जनवरी का दिन, जिस दिन सुरक्षा आमतौर से चार पांच गुना ज्यादा होती है, उस दिन लाल किले पर चढ़ जाता है कोई, और सरकार इसी बात से खुश होती है कि किसान आंदोलन एक्सपोज हो गया।
रोहित जी देखिए, सबसे पहले तो दिगंबर सिंह यहाँ पे हैं, ये कह रहे थे दिल्ली किसी की बाप की नहीं है, तो इन्हीं की भाषा में इनका उत्तर दे दूं। केवल दिल्ली नहीं, पूरा भारत हमारे बाप का भी है, परदादा का भी है, खून बहाया है हमने, और दिल्ली कोई इकलौती आपकी नहीं है। दूसरी बात, ये आंदोलन और कानून वापसी तो केवल एक बहाना है, हमारा प्यारा लोकतंत्र इनका निशाना है रोहित जी। और आपने कहा कि आप लोग तो खुश होंगे कि ये लोग, इनका सत्य उजागर हुआ। मैं बड़ी पीड़ा के साथ कहता हूं, खुश होंगे। हमारे लाल किले पे तिरंगे के साथ एक और ध्वज अगर ये लहराने का प्रयास करते हैं और लहराते हैं, इससे ज्यादा दर्द की बात क्या हो सकती है, आप हमें बताइए। लेकिन आज क्या बड़े सवाल है मैं बताता हूं। सबसे पहले मैं अपनी ही बात करूंगा। आज आपने देखा किस तरह से सख्त और त्वरित कार्रवाई हुई है, और जो भी ऐसे नेता हैं जो किसान नहीं हैं, जो दंगाई हैं, उनके खिलाफ एफआईआर हुई है और सख्त से सख्त कार्रवाई आगे भी होगी। और ये बहरूपिये जो किसानों के कंधे से अपनी बंदूक चलाना चाहते हैं, इनको इनकी हैसियत हमारी सरकार और पुलिस बताएगी। दूसरी बात, पुलिस की मैं सराहना करता हूं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से अपना एक संयम दिखाया और साथ में अपनी हिम्मत दिखाई। कुछ वीडियोज आज वायरल हुए हैं, जिस तरह से भीड़ ने, अराजक तत्वों ने उन पे हमला किया, लेकिन उन्होंने संयम नहीं खोया, उनको सलाम है, सल्यूट है। गणतंत्र दिवस और संविधान की रक्षा क्या होती है उन्होंने करके दिखाया है। लेकिन किसान नेता से, जो अपने आप को तथाकथित किसान नेता बताते हैं, मेरे ये सवाल है, आपने कहा था कि आप सारी शर्तें मानेंगे, तो कैसे आपने रूट बदला, कैसे ट्रॉली लगी थी, कैसे तलवारें निकाली गई, कैसे पुलिसकर्मियों पे हमला कर दिया आपने, और आपके ये नेता चूहे की तरह बिल में क्यों घुस गए थे, ये आप पूरे देश को जरूर बताइएगा। दूसरी बात, मैं जो राजनीतिक दल है विपक्ष के, उनसे भी एक बात कहूंगा। रोहित जी, आपने कल से देखा, चाहे वो कांग्रेस के राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा हो, और चाहे वो ममता बनर्जी, अखिलेश यादव हो, किसी ने भी निंदा नहीं करी जो हुआ लाल किले में। तो ये विचारधारा की लड़ाई है कि क्या आप विरोध करते करते अराजकता के साथ खड़े हो जाएंगे, क्या आप तिरंगे का अपमान भी बर्दाश्त करेंगे और निंदा नहीं करेंगे क्योंकि आपकी बुझे हुए दिए की राजनीति जल ना उठे? तो ये सवाल आज पूरा देश पूछ रहा है इन लोगों से जो अपने आप को किसान का नेता और विपक्ष का नेता बताते हैं।
भाटिया जी, शाहीन बाग में चार महीने तक लोग सड़क कब्जा के बैठे रहते हैं, आप कुछ नहीं कर पाते और कहते हैं कि ये मास्टर स्ट्रोक है हमारा।
हाँ, मैं उत्तर देता हूं, मैं उत्तर देता हूं।
डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका से भारत आते हैं, आपके राष्ट्रीय उत्सव के समय देश की राजधानी सबसे ज्यादा सिक्योरिटी की लेयर में होती है, उस वक्त देश की राजधानी में दंगा हो जाता है, आप कुछ नहीं कर पाते, आप कहते हैं यह हमारा मास्टर स्ट्रोक है।
हाँ, हम्म हम्म हम्म।
लाल किले पर चढ़कर उपद्रवी झंडा फहरा देते हैं अपना, वहाँ जहाँ तिरंगा फहराया जाता है, आप कुछ नहीं कर पाते और आप कहते हैं यह हमारा मास्टर स्ट्रोक है।
मैं उत्तर दे दूँ,
कब तक बरगलाएंगे लोगों को? क्यों नहीं मानते कि आपसे नहीं हो पा रहा, नहीं कर पाते, आप किसी भी समय नहीं कर पाए।
मैं मैं बताता हूँ, मैं बताता
देश की राजधानी बार बार बंधक बन जाती है और आप उसे मास्टर स्ट्रोक बताते हैं हर बार।
मैं बताता हूँ। बरगलाता कौन है पहले इस पर उत्तर देता हूँ। आप ही के अंग्रेजी के चैनल के पत्रकार राजदीप सरदेसाई, कल एक वीडियो आया था रोहित जी, और मीडिया की क्या जिम्मेदारी है ये आपसे बेहतर कोई पत्रकार नहीं जानता। उनके वीडियो में कहा जा रहा था कि नवनीत सिंह नामक के किसान को सर पे गोली मार दी गई है और इसकी वजह से वहाँ अशांति है। और पता क्या चला, वो गोली सर पे नहीं मारी गई थी, वो ट्रैक्टर से खेलकूद कर रहा था, ट्रैक्टर पलट गया और वो मर गया। तो कौन बरगला रहा है, कौन झूठी खबरें फैला रहा है, इसके लिए आत्मचिंतन करना चाहिए। दूसरी बात मैं समझता हूं, एक मिनट रोहित जी, अब मेरी बात हो जाए, मैं आपकी बात का उत्तर दे रहा हूं।
गौरव जी, गौरव जी, आप वकील हैं और आपके एक साथी प्रवक्ता कल रात मैं देख रहा था टीवी पर बैठकर उनको 20 बार बोल के गए कि मैं पुलिस कार्रवाई करूँगा, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन इससे मेरे सवाल का जवाब नहीं मिलता।
नहीं, उससे, उससे आपके चैनल की जो जिम्मेदारी है वो खत्म हो जाती है।
जो मैंने आपको 3 बार के उदाहरण दिए, जिसको आप हर बार मास्टर स्ट्रोक कह के बचते रहे हैं, ये मास्टर स्ट्रोक है सर, दिल्ली पुलिस के जवान पिट रहे हैं, ये मास्टर स्ट्रोक है।
रोहित जी क्या आप कह, सुनिए, आप, आप बीच में मत बोलिए। रोहित जी मेरी पहले बात सुनिए, तू तू मैं मैं नहीं करेंगे, आप बोलना चाहते हैं आप पहले बोलिए फिर मैं बोलूँगा, कोई बात नहीं, बोलिए।
मैं तो बोल चुका हूं, आप जवाब ही नहीं दे रहे उसका।
नहीं हाँ मैं दे रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपके चैनल की जिम्मेदारी खत्म हो जाती है।
मैंने जवाब दिया उसका, मैंने उसका जवाब दिया कि आप वकील हैं, आप कानूनी कार्रवाई करने को स्वतंत्र हैं, आपके सहयोगी कल रात को उनके साथ उनके प्रोग्राम में बैठकर कहकर गए कि मैं कानूनी कार्रवाई करूँगा, आप स्वतंत्र हैं, लेकिन जो मैं सवाल पूछ रहा हूं उसका भी तो जवाब देना पड़ेगा आपको सर।
एक मिनट, क्या क्या जवाब दिया आपने? बर्खास्त हो गया ना? आप एक हम पे डाल रहे हैं, आप आपके मतलब चलिए एक मिनट रोहित जी, आप ये मान रहे हैं, देखिए जब कोई ज्यादा बोलने लगे इसका मतलब वो घबरा गया। मेरी बात सुनिए, ये कोई लड़ाई नहीं है, ये मेरे विचार है, आपको सही लगे आप कहिएगा सही है, गलत लगे मत मानिएगा, लेकिन मुझसे लड़िए मत, मैं आप अपनी बात रखूँगा।
गौरव जी, मैंने तो कहा कि आप स्वतंत्र हैं कानूनी कार्रवाई करने को, मैं आपकी बात के लिए नहीं लड़ रहा हूं, मैं इस बात के लिए लड़ रहा हूं कि वहाँ पुलिस वाले अपनी जान बचाने के लिए छुपे बैठे हैं हाथ जोड़ के।
सुनिए, अब मेरी बात सुनिए, हाँ
आपने तस्वीर देखी सर, वो वहाँ पुलिस वाले खाई में कूदने को मजबूर हैं क्योंकि वहाँ लाठी डंडे लेकर, तलवारें लेकर उन पर हमला किया जा रहा है।
हाँ आप सुनिए, मैंने सब देखी है,
आपने देखी वो तस्वीरें?
मैं हाँ बिल्कुल, आप उन हाँ, और मैं भी एक बात के लिए लड़ रहा हूं आपसे, लड़ क्या रहा हूं, मैं अपनी बात रख देता हूं, मैं फिर कहूँगा और आपकी बात का उत्तर जरूर दूँगा इसके बाद, एक ही लाइन बोल रहा हूं, आप भी आत्मचिंतन करिएगा कि चैनल की जिम्मेदारी ये कह के खत्म हो जाती है कि आप लोग एफआईआर करा दीजिए, ये सोचिएगा आपने क्या कार्रवाई करी ये बताइएगा।
मैं उनके लिए लड़ रहा हूं सर आपसे, मुझे उनकी तकलीफ है।
आप सुनिए, जो आपने कहा रोहित जी, आपके चैनल पे भी और तमाम चैनल पे हम आए, लोगों ने बार बार रोहित जी एक बात कही कि ये सरकार ऐसी है, ये बात नहीं करना चाहती, किसानों के लिए लाठी चलाती है, आँसू गैस चलाती है। मैं आज पूछना चाहता हूँ कि जब हम लाठी ना चलाए तो भी गलत है, और अगर हम लाठी बाजे या गोली चल जाती और किसी की जान चली जाती तो भी हम गलत है, ऐसा नहीं होता।
हम्म।
दूसरी बात, मैंने क्यों ये बात उठाई है, कोई भी विपक्ष का नेता क्या ये कह रहा है कि ये निंदनीय है? आप पूछिएगा कांग्रेस के। दूसरी बात, पुलिस कर्मियों ने वो किया जो सही था और इसके लिए हमें उन्हें शाबाशी देनी चाहिए। सरकार सख्ती से आगे पेश आएगी।
सही है सर, हर बार उन्हें पिटवाइए, उसके बाद शाबाशी दे दीजिए।
ये जो बहरूपिये हैं, जब इनको नोटिस दिया गया था, रोहित जी आप ही ने उजागर किया, तो यही किसान नेता आके कह रहे थे, राहुल गांधी कह रहे थे कि ये नोटिस दिया जाता है मतलब किसानों की आवाज को कुचला जा रहा है।